कि डी हाइडरेशन याणी कि ह स्थाओ को निकालना एंस कुम निकलेगा जब फ्च्ट्रों होगा यानि ऑकसीजन होगा तो देखिए ध्यान से जनरली हमारे पास ये अलकॉहल होता है को ही भी एलकॉहल और उसमें से माइनस हिरे पास अलकीन या सोणो अपके पास से सी एंट टू एंट प्लस वन और ओ या एच ऐच टू एंट प्लस वन ओंच समझ में रहा है और एचिक तो निकाल दोगे माइनस एच टो कर दोगे तो आपके पास कैद रहे जागा सी एन हetr फैर वहने किसव फैर इंड को फॉन समाझा है यह कल का h healing एलकॉल हो गया और यह चली यह जो निकाला भी रीजरी लिए एच सघल जोने ही लड़ जिनेशन H2 Nikola D Hydrogenation HCL जोड़ना Hydro Halogenation HCL निकाला D Hydro Halogenation सब्सक्राइब करना है लोगी नेशन है लोगी निकालना C2 निकालना दी है लोगी नेशन तो यह हम जो करने जा रहे है D Hydration H2 निकालना यह दो तरह से हो सकता है कैसे पहला कॉंसा हो सकता है complex reaction हो सकती है complex reaction इसमें क्या होगा कार्बो केटायन इस इंटर्मीडियट है दूसरा हो सकता है elementary reaction elementary reaction का मतलब एक ही step में reaction होना और complex reaction का मतलब कार्बो केटायन बनना multiple steps में होना समझ में आ रहा है पूरा chemical kinetic involved हो गया तो यहां कार्बो केटायन बनेगा कि इंटर्मीडियट नहीं नो कार्बो केटायन जंडरेट सीधी reaction होगी single step elementary का मतलब ही single step है single step reaction बोलो clear है concept और यह क्या है multiple step reaction तो यह कब देखने को मिलेगी जब आपके पास reagent कौन से होंगे इसमें reagent इसके लिए हमें ऐसे reagent चाहिए जो तो acidic hydrogen रखते हो और strong oxidizing agent ना हो जैसे HClO4 HNO3 वो मत रखना क्योंकि वो strong oxidizing agent है तो वो दिक्कत पेदा करते हैं आपके लिए आप क्या रखना पसंद करोगे strong acid तो हो लेकिन weak oxidizing agent हो तो इसके लिए चाहिए strong acid but पूरा लिख लो आप strong acid but weak oxidizing agent हो अगर आपने strong oxidizing agent ले लिया तो पता क्या होगा जो हमारा एलकॉल ले रहे हो वो ऑक्सिडाइज हो जाएगा ना की dehydration देगा तो दिक्कत हो जाएगी और इसके लिए reagent हमारे लिए होंगे H2SO4 इसी का कोई salt ले लिए KHSO4 क्योंकि यह भी acidic है H की वज़ए से इसके पास acidic hydrogen अभी है SCPO4 और जितनी ज्यादा concentration रखेंगे उतनी reaction अच्छी रहेगी उतने strong बना रहेगा तो सभी के लिए क्या लिखना पड़ेगा concentrated वो तो ही concentration concentrated तो रखेगा ही रखेगा अब आगे आपको समझ में strong acid but weak oxidizing agent strong acid strong oxidizing agent कौन है HNO3 SCLO4 SCLO3 यह तो मत लेना और यहां आपके पास क्या होंगे यहां आपके पास होंगे metal oxide metal oxide जो की catalyst का काम करेंगे जिसमें आपके पास आ सकता है P2O5 AL2O3 thorium oxide POCl3 इन सब को आप लिख सकते हैं यह direct बिना कार्बोगेटायन बने आपके लिए होगा तो आप एक बहुत हैं यह वो जो अपने वन्टू shifting वगेरा पड़ा है वो किसमें काम आएगा case first में या case second में first में समझ में रहा है तो हमने जितना भी कार्बोगेटायन या resonance shifting करी है वो हमारे पास यहां काम नहीं आएगी क्योंकि यह तो करेंट यह तो बिना कार्म के डायन बना रहा है सीधा सीधा प्रॉड तो यहां अमारे पास एक पॉइंट और लिखना है इसके नीचे पहला यहां वन्टू shifting इस जगह तो shifting होगी या नहीं होगी होगी या नहीं होगी इस पासिबर आप वन्टू shifting करेंगे resonance shifting करेंगे बिल्कुल करेंगे आप तो तो रेजनेंस shifting कौन सी होती है 1-3 सीधी 1-3 हो जाती है 1-2-1-3 shifting इस पासिबर और रेजनेंस shifting इस पासिबल, आपको यादे, रिए रेजोनेंस शिफ्टिंग मेंने कैसे कराई थी ये फर्स नमबर गा कार्बन इस थाड़े और फर्स वाले पर कार्बन पर प्रसे, ये इधर जाएगा तो सीधा प्लस यह जाएगा, तो सीधा प्लस यहाँ जाएगा, तो कॉण सी तो अच्छी बात क्या है कि यहां पर बीना दिमाग लगा है एच टू और लिब्रेट करना है तो जब भी आपके पास एलकॉल इस तरह का हो ओएच तो बीना दिमाग लगा है इसको हटा दो यह देखने को मिलेगा इसके लिए आप कोई भी मैटल ऑक्साइट एल टू थी इन में से ले सकते हो जो मैंने लिखाया और गरम करना तो पड़ेगा ही करें पड़ेगा बनेगी तो यहां पर भी लेकिन यहां पर थोड़ा प्यार से अर यह बात साज में तो यहां बनको तो पहले तो यह लिख लें फिर प्रक्टिस करेंगे और ध्यान से हैं तो हैडिंग डेलेगा डिए हैड्रेशन ओफ एलकोहल जल्दी सिंपल सा टॉपिक ले रहे हैं डिए हैड्रेशन ओफ एलकोहल बाइच प्लस आयन यानि हम जित्ती भी एलकोहल है उन पर एच प्लस आयन अटेक कराके देखतें कि क्या रियक्शन होती है और क्या प्रॉडक्ट बन रहा है तो जनरल वे में हम यह देखते हैं कि हमारे पास कोई भी एक अलकोहल है ओएच है हमने एच प्लस लिया ले लिया हम यह देखते हैं कि यह एलकोहल इस एलकीन में चेंज हो जाता है जो ज्यादा स्टेबल है यानि यहां हमें क्या लगना पड़ता है इस प्लस बहुत ज्यादा कंसेंट्रेशन रखनी पड़ती है और चाहो तो थोड़ी सी हीटिंग भी कर दो ठीक है और अगर आपने कुछ डाइल्यूट कर दिया तो यह रियाक्शन रिवर्सीबल होती है यानि एच प्लस डाइल्यूट यह हमें प्राक्टिकल यह पता चला मैकेनिस बाद में निकलती है पहले प्राक्टिकल होता है अब आगे कि ऐसा क्या हो रहा है जिसे यह रियाक्शन हो रही है हमारे दिमाह में यह आएगा और थोड़ा सा डेफिनेशन के बारे में लिखते हैं तो हैडिंग डाइगी जाएं इन प्रजेंस ओफ कंसंट्रेटेट एच प्लस के लिए आप क्या ले सकते हो एच टुए सफोर या एच सीपी ओफोर कुछ भी ले लीजिए जिसे एच प्लस हाया बस वह स्ट्रॉंग ऑक्सिडाइजिंग नहीं होना चाहिए जैसा मैं पहले भी बोल चुका हूँ बस एच प्लस होना चाहिए एलकोहल कंवर्ट इन इस मोस्ट इस्टेबल कॉंजुगेट अलकी उस एलकोहल से बनने वाली यानि उससे रिलेटेड कॉंजुगेट से मतलब रिलेटेड एलकीन लेकिन उनमें बहुत सारी अगर चांसे तो हम उसे एलकीन को बनाएंगे जो की ज्यादा स्टेबल है यह हमारे पास कंशेप्स आया इसको और अच्छे से समझने के लिए आपके पास यहां ओएच है थीनों तरगी यानि बन सकती किते प्राड़क बनेंगे यहां पर दो या तीन तीन गलती से भी दो मत बोल देना ठीक है ना हमेशाव स्टेरियो का ध्यान अपना हमें तो यह तीन तरगी आपको देखने को मिल रही है यहां तो आपको पहला काम यह बताना है कि कौन तो जो जितनी ज्यादा स्टेबल है और उससे कांजुगेट है वह ज्यादा क्वांटिटी में बनेगी यह हमारे को बताया गया किस टॉपिक है अंतरगत डिया हैड़ेशन आफ एलकॉर लेकिन हो यह रादा कि हमें मैकेनिस की आदत हो गई कि हमें पता लगना चाहिए यह कै से बन रहा है तो अगला हैडिंग हमारा यह रेगा मैकेनिस मैकेनिस तो बात करते मेकनिस कैसे चलता है स्टेफ फ़र्स्ट तो इस टेफ फर्स हमारे लिए क्या रहेगा हमारे पास यह ऐलकॉल था इसमें और यहां पर loan pair है तो जब हमारे पास यह step first है और यहां loan pair है H plus कहां attack करेगा भू का नंगा है खाने को मिलेगा वही तो जाएगा और खाने को कहां मिल रहा है वो loan pair दिख रहा है उसको oxygen के पास दो-दो है लेकिन देता वो एक ही है तो यह एच प्लस यहां जाएगा और यहां जाती ऑक्सीजन के लोन पेर पे हमला ऑक्सीजन पर कौन सा चार्ज आएगा प्लस बोलो आएगा या नहीं आएगा तो यह स्टेप फॉस्ट हो गई गरिश प्लस बार्द के लिएख यूदा शारσι एक्सी जटेबल है ओक्सीजन पर फ्लस चार्ज निश्टेबल तो वह क्या करें और वो कुछ करना के कुशिश होका यहां तीन बाती और सकती यह पहली यह बात तो क्लियर रहे हैगा यह ऑभा इस दाट के लिए ये वाला पूरा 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 बॉण्ट शिफ्ट कि कह old थरफ हो गया और अब अब अगर यहां पर यह वाला हाइडोजन है समाई न 그러나 यह वाला इस तरफ गया और यह वालान इस तरफ टोट के यहां चला गया सो तो क्या बनेगा शक्राच न्दर कुषिए अएनदर प्रॉड़क्ट आपको क्या देखने को मिलेगा ओ इस Monate कि मिलेगा या नहीं मिलेगा मिलेगा और अगर यहां पर स्रप्अपर जो देखने को मिल रह था summer the next जो देखने को मिल रहा है कि ऐसा भी हो सकता था कि यहां पर एक है एक सालीड और एक डैश ठीक है यह वाला बॉंड पर प्लस चार्ज यह तो हम भी जानते है ऑक्सीजन पर यह इस तरफ शिफ्ट हुआ और यह बाहर चला जाएगा यहां पर भी हैडोजन है तो एक हाइडोजन बाहर जा रहा है तो हमारे पास क्या बनेगी एलकी बनेगी या नहीं बनेगी तो यह हमारे पास एलकीन बनेगी और एक और बात हो सकती है कि हमारे पास यह वाला हैडोजन चला जाता है बाहर तो कुछ और एलकीन बनने को मिलती है और वह यह है लेकिन सब में अच्छी बात यह इसमें एच्टू और कॉमन निकलेगा और यहां पर क्या रहेगा आपके पास एच्प्लस एच्प्लस तो खेर आ चुका है सेकेंड इस्टेप में यह आपको देखने को मिलेगा माइनस एच्प्लस भी होगा क्योंकि एच्टू निकला है और साथ में एच्प्लस भी निकला है के कontin देखने को मिल रहे हैं इस्टीरियो सीटी यानि स्टीरियो से प्रेजेंट से इसलिए दो हैं यह फरक नहीं ब chef पड़ रहा है सिद्पार्ड यह अर वैसे वी टर्मिनल को लकीन कोरा होता नहीं है तो अलिए ये मैकेनिस से सामतु की हम ये एक्दम से कैसे लेंगे हमारे पास dwa हईटो तो मेरे में हाँ तो एक आय की यह दूको पहले हटा दो एक बार्से बना दो एक पर टॉस्वन और तो बागी बहुत आसान है यह सभी सेकंड स्टेप में से या तो यह होगी या यह होगी यह होगी लिए सबसे ज्यादा होने के चांसे किसके होंगे इसके हाँ बिल्कुल इस टीरियो का ध्यान अगना पड़ेगा नंबर आप प्रॉडक्स निकालने के लिए नॉर्मल यह आप नहीं बता पाओगे तो आपको यह समझ में आया या नहीं हाया ना तो यह आपके लिए हो गया एलकॉल का डी हाइडेशन जो आपने बहुत अच्छे से कर लिया ठीक है इसको अट करते हैं मैं कुछ और क्योंस आपके साथ शेयर कर रहा हूं कि क्या बनेगा इसमें अगर यहां पर भी अलकॉल है तो अब खुद सोचो आपको करना क्या है इसमें वेच को अटाओ और प्लस लगाओ बीच की मेकैनिस हटा दो बनना तो यह ही है एक च्टो निकाल लो अब क्या यह ओलेडी स्टेबल है हां तो वन टू शिफ्टिंग होगी क्या नहीं वन टू शिफ्टिंग नहीं होगी अरे वां तो यहां से कौनसा निकलेगा अब आपके पस बहुत सारे संसे अपगी अप्या आपके यह हैजिब और आपके यह हञता है तो तीन तरगे प्रोडक्ट बनेंगे आपके पास एक यह बन सकता है क्या एक यह बन सकता है और एक आपके पास यह बन सकता है अब बताए इनमें मेजर कौन सा होगा A B C में जल्दी बताई ये Major कौन सा होगा Most stable Alken generated in more quantity आप मान के चलिए Alpha Irogen सबसे ज्यादा इसमें है तो Major ये होगा जल्दी होगा या नहीं होगा सबसे ज्यादा Alpha Irogen इसमें है तो Major ये होगा Next, Example दिखिए का दिहान से हुआ है होड़ा सा ही ठिटिंग कर दो ज्ज्छादा ईजी रहेगा हीटिंग करने से जो पानिय हो जाएग या नी विप्राइस of course अपने आभी क्या जाएगा चनट्रेत हो जयागा ज्यादा इजब़ाइजी रहेगा आप क्या करोगे आपका एक लारा यह हमारा ये O H हमारा हो गयाidence प्लस ने ले लिया अब बचा किया कार्व केटायन क्याओंक क्या वंद्टोशृटिंग होगी या नहीं होगी होगी बिल्कुल बीज़ और वट्वरपिर बॉन के लिए अपने क्या करा था लास्ट में यहां प्लस यह वाला बॉंड प्रेक करके यहां पर क्या लगाते थे प्लस और यहां क्या लगाते माइनस फिर क्या करते हैं इन दोनों बॉंड को डॉटेट कर देते हैं तो क्या हो गया फाइनल ही क्या मिलेगा आपको यह वाला कार्बोकेटाइन मिल गया मिला या नहीं मिला और कार्बोकेटाइन यह मिल गया तो अगला प्रोटक्ट इसमें तो एक ही एलकीन मिलेगी या दो मिलेगी जल्दी बोलो एक या दो एक शौन लॉक कर दू मैं तो यह आपका दूसरा एक्जाम्पल हो गया है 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 अगर यहां पर और तो कितनी मिलेगी आप भी इंटालीजेंट हो गए आप अराम से बना सकते हो यहां तक तो कार्बो केटार रियक्शन में इसे यही फायदा है कि हम नंबरों प्रॉडक्स पर कमेंट कर सकते हैं नहीं त तो और प्रॉडक्ट कौन बनेगा उस पर भी तो यहां तक तो आपके पास बिल्कुल सही था कोई दिक्कत नहीं थी यह सीएज थी थी था और यहां पर माइनस, यह प्लस, यह प्लस और यहां पर डॉट इट और यह थी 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 ysis, finally Carbogenane, आपको कौन सा मिलेगा या उपर? ये दोनों मिल गए, तो ये plus आगया, एक जगा plus लगा दो, जिस carbon पे plus है, द्यांदा साथ, उसका 1, 2, 3 carbon पर, 1, 2, 3 carbon पर क्या है? हा यद का BY, CSC है, पक्का, तो किते frozen product मिलें आपको, एक यदो? यह एक मिलेगा या दो मिलेंगे जल्दी से बोलो भाईयों और भाईयों देखो इदर यह काईरल है है या नहीं है काईरल है या नहीं है तो काईरल है तो आपको देखने को मिलेंगे एक यह और एक सीएसट्री आप देखो तो यह दोनों जगह सीएसट्री देखने को मिल रहे है यह आपके लिए दो प्रॉड़क्ट होंगे एक यह और एक मैं उपपर बना देता हूं क्या ये दोनों एक दूसरे के साथ आप मुझे बता हो ये दोनों एक दूसरे के साथ एनाईशो मर्स है या नहीं है है खतम बात है यही तो हमारे को समझाना है आपको कि ये दोनों एक दूसरे के साथ एनाईशो मर्स है आपके दो प्रॉडक्स तो देखने को मिल रहे है हा ब अरे उससे कोई फार्क ने पढ़ रहा भी तो यह तो यहां लगाओ यह यहां लगाओ यह यहां लगाओ इस पैरिक सारे के आप यह कहना चाहते हो यहां लगा दो ठीक है उससे कोई फार्क नी पढ़ रहा रहा रिंगी तो है रिंग को आप कैसे भी देखो कि उससे कोई नहीं पढ़ रहा भी था अब यह इस कंपाउंड में प्लस यहां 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 कहीं भी दिख सकते हो साइक्लिक है साइक्लो एक्जेन है ठीक है ना तो यह आपके चोड़ी चोड़े डाउट होते हैं अच्छा है पूछो और कुछी को कोई डाउट हो आदत क्यों होती कि ठीक है आप यहां गेना चाहते हो बात यह कहीं पे भी लगाओ अगर आप यहां लिख रहे हो तो में बने की तो यही हो तो कहीं से भी कोई फर्ग नहीं पड़ता हो असकेश में तो और यहीं यह बने या पहले वाली बने बात एक ही है कि आ अब इसको वहां नहीं लिख सकते है double bone को, कहीं पे भी लिख सकते हो, तो डढ़ने की बात नहीं है, सोच बस से समझो इस बात को समझने की बात है, ठीक है, तो आपने तीने एक्जामपल मेर साथ डिसकस कर लिए, और और ले रहे हूं, एक्जामपल 4, 5, 6, कैसे सोचते हैं, मेरा तो एक हको न सुचके प्रोडक्ट को सौच के देखो आपके बैंगे यहां पर मैं भूक्तन ना ह जा सकता है यह जा सकता है, यह जा सकता है, तो देखिये, यह भी बन सकता है, वन टू शिटिंग होगी, क्या नहीं, और एलगी स्टेबल है, रिंग एक्सपंचिन होगा, क्या नहीं, क्योंकि रिंग एक्सपंचिन पहोता है, जब यह पूनास यह जरो है, एल्फा पोजेशन पर हो दूसरा ये बने का तीसरा आप चाओ तो यह भी बना सकते हो क्या ये दोनों एक ही है या अलग है मुझे थोड़ा सा कंफ्यूजन है आप मेरी मदद करो कितने प्रोड़क्ट दिख रहे हैं ये और ये सेम है या अलग है अलग है मार खाओगे यहां पर हाइड्रोजन एक ही यहां पर एक ही है सिस्ट्री एस पी टू है कारबन है पीछे घुमा दो कोई फर्क नी पड़ेगा प्लेन में वो नहीं होगा सालिड एश तब होते हैं बेटा जब दो वैलेंसी हो इस कारबन पे एक उपर नीचे यह एस पी टू है एक ही वैले है वह तो प्लेट में उसी प्लें में जिसमें नीचे में तो क्या यह ओलग है नहीं दीजए आपके आंसर एंशोे मिलेगा कर यहां पर नीमलेगा Einstein मेर यहां नहीं मिल रहा है आपको द्यानुधर तो संद्ना ठीक है अब यहां देखो यहां आपके क्या हो रहा है तीन कारबन का यह पडया काफीAll एस टेबल खीके तो मैक्सिमम पेअर आपका क्या बन जाएगा अगर आप देखोगे तो यहाँ पर अब होगा क्या 1-2 शिप्टिंग होगी क्या स्टेबल से अनस्टेबल की तरफ जाएगा क्या नहीं तो कुछ हद तक तो यही बनेगा पक्का लेकिन यह प्रॉडक्ट इस्टेबल नहीं रहेगा क्यों नहीं रहेगा यह स्टेबल है स्टेबल होने के बाद अब यह क्या करेगा फिर रिंग एक्सपांशन तो कर सकता है कोई डाउट तो यह बापिस कंवर्ट हो जाएगा किसमें इसमें वह बनेगा नीन प्रॉडक्ट इस्टेबल नहीं है हाँ भॉच इस्टेबल है लेकिन प्रॉडक्ट इस्टेबल नही होटाउट के दी आलचक्राइब प्रिक्ति अति आपकर नहीं है आपका यह बन जाएगा Less Stable Due to High Angle Stress इस जगर Due to High Angle Stress तो छोटी छोटी बाते हैं उनको समझो तो मेजर आपका यह बनेगा इसे का प्रॉडक्ट इस्टेबल है बेटा मेने कल बिलकुल बताया था कार्बोगेटायन यह बनेगा है ना सही है डांसिंग्रेशोन है इसकी वज़ा से लेकिन यह कभी भी ऐलकीन में कनवर्ट नी होना चाहेगा हाँ अगर कोई नुक्लियो फाइल इस पर अटेक करता तो वह यहां अटेक करता जैसे एक्स माइनस अगर कर देता यहां पर प्लस है और यहां पर सपोस्ट इयल माइनस आता तो वह यहां बनता और क्योंकि आलकीन तो बनना नहीं था है बड़िजेशन चेंज नहीं होता इसका तो वह मेजर प्रोड़क बनता अरिवा समझ में तब ऐसे शिफ्ट हो के सियल यहां नहीं लगता आप यह मुझर में के निद्हल के रिली फेट बाल तो प्री इस्टेबलेट इस्टेबल थो बीर अगतुव ऐगा तो समझ में आई बात यह है बी ऑपके लिए बहुत प्रॉट्पर ॥ेफ्ट के ऑपोरिट का एक लिए तो प्रोड़ग भी इस्टेबल होना चाहिए नही कि एक इस्टेबल से लेस्टेबल की तरफ जाने में टाइम लगेगा टाइम लगेगा तो कि रियक्शन क्या हो जाएगी सुलो भी हो भी वहां से हो नहीं सकती आगई बास वाज में इससे ये फर्पड़ेगा अब यहाहां देखिए यह आपने प्लस बना दिया अब आपके पास दो प्राड़क्ट बनेंगे एक यह वाली यलकीन बन सकती है और एक यह वाली बन सकती है क्या यह रेजॉनेंस में इसके साथ हाँ तो यह मेजर होगी है और यह माइनर के लिए एक लिए ऐसे समझे है चोड़ी चोड़ी बाते हैं जो आपको समझ में आनी चाहिए इसको आपके वास इस तरह का कोई कंपाउंट दिया है आप आपको मुझे मैंने यही बताया है भाई कि ओ एच को अटाओ एच प्रस लगाओ काम यह करोगे लेकिन क्या यह कार्बोकेटाइन ब्रिज हेट कार्बोकेटाइन इस्टेपल है अनेस्टेपल है ब्रैट्स रूर समझ में आ रहा है तो ड्यू टू ब्रैट्स रूर प्रैट्स ब्रैट्स रूर समाल रूर जूर इस्टेपल नाय। क्यों ड्रैट्स रूर इस्टेपल है कार्बोकेट इस्टेपलगेड लगाओ ब्रैट्स,विए stable so above reaction not possible above reactions not possible not possible कुछ नहीं होगा reason की कार्बो के टायन बने गाई नहीं तो नौट पॉसिबल हो गया है पकाई बापी इस बैक चल जाएगी तो कुल मिला के यह नहीं बनेगा बने गई नहीं तो बैक क्या जाएगी कुल मिला के समझ में आ गई बात नेक्स्ट यहां पर एक रिंग बड़ी है या नहीं है देखे काउंट करो वन टू थ्री फोर फाइफ सेवेन एट नाइन टेन मुझे तो आठी चाहिए थे दस मिल गए कोई भी एक रिंग की यहां पर कोई भी एक रिंग देख लो एडो टी चार पांच यह बस चे एक दो गई चार पांच इधर छले एक दो किसी चार पांच कैसी भी कर लो किसी भी रिंग में कैसे भी कर लो आप पांच से ज्यादा नहीं मिल रहे या छे से ज्यादा नहीं मिल रहे हमें आट से ज्यादा मिल जाते हैं तो हमारा काम चल जाता है तो हमारे लिए ये इस तरह का कार्पोगेटान बनेगा या नहीन बनेगा और यह एक बंक सकता है और यह पर बन सकती है तो आप दोनों बनाएं और मेजर बताएं कौनसा ओगा जिसमें एलफा अईडूजन जादा है वह मेजर होगा होगा या होगा और अलफा इड्रोजन किस में जादा है आप बता है फॉर्स वाले में या सेकंड वाले में देखो ध्यान से दोनों में अलफा आइड्रोजन बताई है कितने अलफा है दो दो चार दो छे दो आठ एट अलफा है अच्छा कि अब एक और चीज बताएं क्या ये काईरल है या नहीं है कारबर कि सोच के बोलना जल्दी नहीं है काईरल है तो अगर यहां पर काईरलीटी सीटी है तो आपके पास ये भी बनेगा तो टोटल कितने प्रोड़क्ट बनेंगे आपके पास तीन देर थ्री प्रोड़क्ट्स द्यू तो काईरलीटी बोलो क्लियर है कंसेप्स तो खुल मिलाके आपको अगला केश्शन फिर देखना है तो आपके पास यहां plus है है या नहीं है अगर आपके पास यहां plus है तो आपके पास one two shifting होगी या नहीं होगी नहीं कर लो, मना नहीं है, लेकिन एल्कीन तो ये ही बनेगे, ये वाला ही हएडोजन निकलेगा, क्यों कि ये कॉंजूगेशन में है एलके और इस्टेबल है तो वकायदा एक बार वन-टू शिफ्टिंग कर लो आप चाहो तो यहां से लिगालोगे तब भी अलकीन बन रही है और यहां पर भी एक ही बन रही है ठीक है यह फिर निकालोगे तो भी वही बनेगी और वन-टू शिफ्टिं बिना कुछ दिमाग लगाए होती तो है बहुत फास्ट होती है मतलब अब इधर देखिए यह आपके पास ओ एच है ओएच को अटाओ और प्लस लगाओ ऐसा मैंने बताया था तो मुझे एच प्लस दो मैं तुम्हें ओएच दूगा एच टूओ दूगा यह किसका नारा था मेरा हर बात सुबाच्चन बोस बोले जरूरी नहीं है तो यहां पर अगला पॉइंट यह है कि यहां से ओएच हटाया और प्लस यहां लगाया सही है ना तो अब शिफ्ट होगा कौन सा ग्रूप होगा इस कार्बन पर प्लस पर हाइड्रोजन तो ही नहीं आपर इथाईल वाला बिल्कुल सही का तो यह वाला हो जाएगा अब इथाईल वाला यहां शिफ्ट होगा तो प्लस कहा आजाएगा यहां अब कितनी अलकीन बना सकता ही है अपने बास यही दो प्राटक्ट देखने को मिलेंगे और नीचे वाला मैज़र होगा एलफा एडुरजन जादा है तो दो प्राटक्ट आपको देखने को मिलेंगे एक मैजर हो गया एक माइनर हो गया इस्ट ऩो अगला टॉपिक देखते हैं है तुम कितना अच्छे से बताते हो एक और एक्जाम्पल हम ले रहे है कि ऑच आपको बताना है इसके अंदर मेरे से पहले कि एच प्लस लेने पर क्या बनेगा जब हीटिंग कर रहे है एलेवन नमबर का एक्जाम्पल है ट्वैल्थ आपको यह बताना है कि यहां पर यह ओएच है और एच प्लस ले रहे हैं तो मेजर प्राड़क्ट क्या होगा थाटीन इससे रिलेटेड आपके पास बहुत सारे हो सकते हैं कि फोर्टीन तो जल्दी से इन क्योंच को करिए मेरे साथ है एच प्लस अब क्या करेंगे सबसे पहला काम तो आपका यही रहेगा कि यहां प्लस लगाओ फिर वन्टू शिफ्टिंग क्या हुआ यह वन्टू शिफ्टिंग कर दें अपन यह वन्टू शिफ्टिंग हो गई है एक बार और होगा एक बार और कर देते हैं यह वाला एलकाल को पुदर चला जाएगा और यह लो आपके कहने पर मैंने एक बार और कर दिया अब अब तो एलकीन बना लूँ मेजर एलकीन यही बनेगी ठीक है अलफा एड्रोजन जाता है अब यहां क्या करेंगे अपर पहले यह बनेगा अब रियाजोनेंस होगा तो क्या हो जाएगा यह वाला बॉंड उस तरफ शिफ्ट होगा पाई इधर आ जाएगा यह वाला हैड्रोजन अलग होकर क्या बना लेगा बेंजीन रेंग साहिए यहां पर भी कुछ ऐसा ही देखने को मिलेगा यहां प्लस एंत्रसीन यह बहुत इसी है यह बन गया वन टू शिफ्टिंग होगी यह डॉटेट यहां जाएगा कुल मिलाके तो प्लस यहां आएगा और यह यहां जाएगा तो जहां प्लस आएगा उसके बगल वाले पर कार्बन पर आएगा बुलू क्लियर है कंसेप्स कहीं कोई दिक्कत यह मैं आपको बदा चुका हूं फिर उसके बाद एक बार और वन टू शिफ्टिंग होगी फिर उसके बाद एलकीन बनेगी आपके पास अब यह जो एलकीन बनेगी आपके पास वह यहां बनेगी जिससे अलफा एडोजन मैक्जिमम आ सके तो मेजर प्रोड़क ही होगा किलियर है कंसेप्स तो इसमें वन टू शिफ्टिंग कितनी बार हुई इस वाले क्योशन में पूछा जा सकता है वन टू शिफ्टिंग के वन टू शिफ्टिंग के एक बार हुई है वन टू शिफ्टिंग कि बस्ती बार हुई है ना तो तेकि अगर मुझसे काज जाएं मेजर प्राड्ट्क्या होगा तो यह माइन होंनां आएम ने-स यहां इंटर्मीडेटियों यह वह इंधि आफिकसों बन सकती तो हैं हिसमार। सारे होंगे इसमें जहां इतने इंटर्मिदीयत है वो भी आपके बहुत सारी रिक्षन बनाने के लिए तैयार है लिखें इसको लिख टेजार कर रहा है डी आड़ेशन आफ अल्कॉल में इंपर्टेट पॉइंट लिखें इंपॉटेट पॉइंट और इंपर्टेंट पॉइंट यह इफ ट्रेंप्रेचर इस लो इफ ट्रेंप्रेचर इस लो लो का मतलब फाइफ डिगरी संटिकेट ही है बहुत ज़्यादा नहीं है इन दी हीडरेशन इन दी हीडरेशन शन रियाक्षिंस इन अबाव रियक्षिंस लिख लो इन अबाव रियक्षिंस जो मने अभी तक पड़ा है तो क्या होगा देन इन वन एलकोहल कानवर्ट एं अधर इलकोहल इसको एग्जामपल सेसमझते हैं देखो बहू अच्छा एलक्जामपल थिए पस कार्बोह के टाइन का वंट्टू शिफ्टिंग होगी कार्बोह के टैन्यां आजाएका यहाँ तक तो आयागा यहाएगा लिए अगर उसके बाद हीटिंग हो रही है है तो आपका लटीन यहाँ को ऑर अगर उसके बाद 5 deg când तो आपका जो पहले अल्कोह यहां था वह भूटके यहां आ गया कोई डाउट तो क्या इस काईरल है यह हाँ क्योंकि बना तो कार्वोगेटायन से था तो यह कैसे बन गया यह एच टू ने बनाया अगर यह उपर से आता है तो अलग डायरेक्शन में और नीचे से आता है त एच टू ने आया और एच प्लस वापिस निकाल दिया यह एच प्लस इधर आया है और तो कुल मिला कि यहां तो माइनस एच प्लस हुआ है और यहां एच टू का एडिशन हुआ है और फिर उसके बाद माइनस एच प्लस हुआ है दोनों में अंतर है तो जब यह अंतर भी दिख़्ेगा कि आपको दो एल्कॉल मिल दाएंगे दिखेगा कि यह वह को यह ला यह यह जो दो प्रॉड़क्त मिलेंगे यह आप नोके क्या हुग घबना है उखेंस और यहHere मेले गा है यह आर मिलेだ और já मेलेगा मिलेगा दोनों मिलेंगे अपने अपूप कुछ कर्फोटरों बनती ही वह क्या हो गया ट्राइगोनल प्लेन आप खुच्छ क्या बन गया था यह मालीची यह कार बनेनेजिसपर प्लास है एक तरफ हाइड हो जाने एक तरफ C2H5 है और एक तरफ क्या है CH3 है अब oxygen उपर से भी आ सकता है और नीचे से भी आ सकता है इसके पास एक empty orbital है तो दोनों में दो product बनेंगे क्योंकि स्टीरियो सेंटर है इसलिए मैंने दो product बनाया है कोई डाउट है बस अब आप यह समझ लीजी यह हीटिंग नी और यह इतने हाइए टेंपरेचर नहीं है कि पासवाला एच प्लस निकल सकें कम तेंपरेचर तो अग मेरा क्योंशन यह रहेगा इन अबाव रियक्शन इन अबाव रियक्शन बहुत अच्छा की पॉइंट बनेगा इसके अंदर फॉस्ट और वो यह है एक दो तीन चार एक दो तीन चार ठीक है एच प्लस और फाइव डिग्री सेंटिगेट टेंपरेचर वी गेट एप एर ओफ एन इंश्यमर्स आफ एल्कोहल विल्ज एम विल जनरेट यह जनरेट गैटी लिख दो बहुत अच्छा पॉइंट है आप करें इसको पॉइंट लिखा है कि अगर फाइव डिग्री हो तो डी हैड्रेशन नहीं होता बस एक अल्कॉल दूसरे अल्कॉल में कंवर्ट होता है यही बोला मैंने तो उसी को एक्जाम्पल को धियान में रखते हुए मैं एक और एक्जाम्पल बना रहा हूं आपके साथ यह मैंने क्या बनाया साइक्लोहेग्जेन बना दिया और इस तरह से मैंने एक कंपाउंड दे दिया कोई डाउट किसी को और एक तरफ मेने ओच लगा दिया यहां ओच ले लिए अब बताईए फाइव डिग्री सेंटिकेट पर अगर यह है आपके पास तो क्या प्रोड़क्ट बनेगा अच प्लस और बहुत ज्यादा टेंपरेचर नहीं रखाए फाइव डिग्री सेंटिकेट एक नॉर्मल बच्चा सबसे पहले क्या करेगा क्या कार्बोकाटायन बन जाता है हाँ अलकीन नी बन पाता लेकिन कार्बोकाटायन तो बनता है ऐसा मैंने बोला था तो यह आपके पास कार्बोकाटायन बनने लग गया अब आप बस समझदार बन जाए है अगली पॉइंट में क्या होगा कि यह वाली वन टू शिफ्टिंग होगी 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 यह वाला बॉंट टूटेगा यहाँ प्लस यहाँ माइनस यह वहां टेच होगया बाकी तो एस इस बना लो तो जैसे यह बनेगा यह वाला इस तरफ चला गया यहाँ प्लस आजाएगा कोई डाउट वन टू शिफ्टिंग होगी ना अगला पॉइंट में क्या होगा हाँ यह प्रोपाइल है यह वह इस तरह से बन जाएगा बोलो क्लियर काशंस और फिर शिफ्टिंग होगी तो बस बनाते जाओ जित्ती तेज हाथ चले उत्ती तेज चलाते जाओ फिर क्लियर कंसेप्स और प्लस कहां आजाएगा यहां आजाएगा कोई दिक्कत नहीं है अब यह वाली रिंग टूटके बढ़ी होगी और बढ़ी हो सकती है तो क्या बनेगा यह टूटा वोट यहां बना तो कितने की बन जाएगी है और प्लस कहां जाएगा बताओ यहां जाएगा यहां जाएगा यहां आएगा प्लस जैसे यह टूटा यहां आएगा प्लस यहां आएगा बाकी तो सब ही clear है concept यह बनेगा और अगले में बापीस H2 अपना काम करेगा क्योंकि temperature जादा है नहीं 5 degree centigrade है यह इस तरफ आएगा तो अब आपके वाद प्रॉडट्ट क्या बनेगा यहाँ OH रहेगा OH आजाएगा जहाँ कार्बोकेट आयान है यह तो आउट आफ रिंग है ना कुछ माइनर प्रॉडट्ट भी बन सकते हैं यहाँ से भी बन सकते हैं यह माइनर प्रॉडट्ट हो जाएगा कि यहाँ पर आपके साथ अगर यह होता है कि यहाँ पर आपके साथ अगर यह होता है समझना एकमाट मैं फिर चेंज कर रहा हूं यह भी होता है तो अब आप क्या करते हैं तो यह आपके साथ कंटीन्यू चलता यह एलकायल ग्रॉप यहाँ रहता रहता या नहीं रहता और इससे आपके पास जो बनता तो ऐसे बना लेते हैं वह एलकायल ग्रॉप यहाँ तक चलता और और क्योंकि यहाँ टूटा है और यह वन टू थ्री फॉर बिल को वैलेंसी है तो यह सी एस त्री रहता है तो भी के लिए रहे हैं वोलो के लिए रहें कंसेप्स ओविसली होंगे मैं बदा इतना अच्छे से रहूं आपके लिए होगा कि यहाँ थोड़ा सा दिक्कत आ रह समझना एक नट तो यहाँ पर प्लस आएगा जहाँ प्लस आएगा वहाँ बिलकुल सही जा रहे हैं अब लिख लें के लिए रहे कंसेप्स बोलो यस इजी एक्जामपल कर लेते हैं साउंड चेक करें आगे तीकि आपके दिमांग में पहला क्योंच क्या पॉइंट क्या आएगा और यह बनाओ बना लिए अपने अगला पॉइंट क्या आएगा आपके पास क्या यह बॉन्ट तोडिया है तो अब आपको यह चीज इस तरह से दिखाई देगी कि यह आपके पास इस तरह से अलकीन दिखाई देगा तो यह वाला बॉन्ट टूटा है तो प्लस यहां आया है और यह ब्रिज हेट पर है बोलो यह सोनो ब्रिज कारबन पर आएगा के लिए रहे और अगला पॉइंट आपको क्या करना है अलकीन बना बापिस अब अलकीन ही बनेगी तो अग अब करों क्लिय के खान्स ती यही प्राड़क्ट आपको बनाना था यह बहुत एजी है यहांके पास प्लस बन रहा है अ यह आपके बास आया तो यहता आपके पास फ्लस यह stop आ गया क्या वंटे शिप्टिंग अभी भी possible है क्योविक् deepest पर बिल्कुल, तो ये आपके पास, ये वाला bond टूटेगा, ये वाला bond टूटके वहाँ जाएगा और plus यह हाँ आएगा यह तो थे यह वहाँ टूटके और plus यह हाँ trees यह हॉन ंकलने का इंतिजार कर रहा है यहां आपको क्या देखने को मिलेगा प्लस यहां आएगा इंतिजार कर रहा है कि यह वहाँ जाए एक छोड़कर यहां और प्लस यहां आजाएगा आपको देखने को मिल रही है तो तीनों ही बहुत एज़ी एक्जामपल है लिख लीजिए चोधा एक्जामपल हमने करे थे उसी किया कि पंदरा सोला सत्रा किस्ट्राइशन आफ एल्कॉल बाइटिंग विद्पी तो फाइफ एल्टो थी थोरियम ऑक्साइट पी ओ सिल्ट्री यह सभी दिए अजेंट है और इंपोर्टेंट पॉइंट यह है कि अबाउ रियक्शन जो होगी वह हमारे पास क्या होगी वह हमारे पास एलिमेंट्री रियक्शन और इसको हम लिखेंगे क्या लिखेंगे इसकी डेफिनेशन इन प्रजेंस ओफ मैटल ऑक्साइट आप समझ सकते हैं मैं मैटल ऑक्साइट ही ले रहा हूं मैटल ऑक्साइट अल्टू ओ थ्री अल्कोहल गिव्स रिलेटेट अलकीन अन हीटिंग विद्दाउट फर्म कार्भो केटायन निहीं हमारे लिए क्या हो जाता है अलिमेंट्री रिक्शन विद्वाट फर्मेशन आफ कार्भो केटायन एलिमेंट्री रिक्शन तो आपको बहुत इजी वे में समझना है कि आपके पास यह कंपाउंड है और यहां और आपने एल्टू ओ-3 के साथ गरम किया तो अब आपके पास एलिमेंटी रियक्शन ने कोई कार्बोगेटान बने गई नहीं और जो बने गए नहीं तो आपके पास सिर्फ एक ही ऐलकीन बने की यह कि और है तो शिफ्टिंग होती कि पैदा ने होगा तो शिफ्ट कैसे करेंगा वन तूशें गई पासीं बलफ लही होती और नहीं नो वन तूशें प्रसेंट . तो यहां की पाइं लिग्देना यह अलग से पॉइंट की पाइंट इन अबाव रिएक्शांस नो वन्टू शिफ्टिंग प्रजेंट यहां कोई वन्टू शिफ्टिंग आपको देखने को नहीं मिल रही है यह की खास बात है यह हमारे लिए यहां पर की पॉइंट का काम कर रहा है तो अगर आपके पास खुल मिला के यह कंपॉंट ओएच और एच प्लस हीटिंग के साथ दे रखा है और एल्टू ओध्री हीटिंग के साथ दे रखा है तो फर्क पड़ेगा यहां यह कंपॉंट देखने को मिलेगा आपको और यहां आपको यह प्रॉडक्ट देखने को मिलेगा कोई आउट नहीं है यह एलिमेंटी होगी और वो कॉंप्लेक्स होगी उसमें वन्टू शिप्टिंग होगी हां जी होगी उपर वाले में होगी ना कार्बो गडारी इर्फ बने का एज प्लส के साथ कर्भो के टाःटे यह डार और एल्टॉ ओर थी के साथ कार्भो के टायन के ठाइन नहीं बननता ज derechos अब और जब भी कार्भो कटे कि और हमने इसको p4o10 के साथ गरम किया है तो पीफॉर ओटें निकाल देगा तो आपके मास क्या बन जाएक आर और ≫ तो यह हमारे पास country reaction अब हर यह भी लुआ अगला इंपोर्टेंट पॉइंट ये पुछा गया था ये आई ये ये टी जेए टू थाउजन फोर में बहुत इजी सा था करें इसको झाल झाल